Mahapuran की कथा कहती है, दधीचि ऋषि ने अपने भजन के बल को बढ़ाया और दधीचि ऋषि के भजन के बल को जो बढ़ाया, केवल भजन का बल कैसे बढ़ सकता है? तो शिव कथा कह रही है कि परमार्थ का कार्य कर कर कितना कितना ये बेटमा नगर के आप थोड़ी थोड़ी दूर पर जाके देखो, बेटमा नगर के एक एक व्यक्ति ने पानी के प्याऊ खोल रखे हैं। थोड़ी थोड़ी दूर पर जाकर देखो, कोई पोहा बांट रहा है, कोई सामग्री बांट रहा है, कोई कुछ बांट रहा है। भक्तों के लिए कितनी व्यवस्था करके रखी। एक बार बेटमा वासियों के लिए जोरदार ताली बजाकर स्वागत करें। आज इन्होंने अपने धन का सदुपयोग करा है। कमाने के लिए तो जिंदगी पड़ी है, दुकान चलाने के लिए जिंदगी पड़ी है, जोड़ जोड़ कर अलमारी में रखने के लिए जिंदगी पड़ी है, पर आज इन शिव भक्तों के लिए जो शंकर के गण हैं, जो कथा सुनने आ रहे हैं, इन शिव भक्त के लिए जिन्होंने अपनी तिजोरियों के खजाने खोल दिए हैं, बाबा उनके घर में वैसे ही कुबेर का भंडार भर देगा। ये शिव तत्व है, ये औघड़ी है। धन्यता है आपकी। बहुत बहुत साधुवाद है, बहुत बहुत साधुवाद। शिव तत्व है महाराज शंकर। दधीची बाबा ने परमार्थ कार्य किया, भजन किए, स्मरण किए, कीर्तन किया, मंत्र जाप किया और साथ में कुछ परमार्थ का कार्य करते रहे। करो, अच्छा लगता है। हम विशाल भैया को देखे कि वो कथा सुनने, कई लोग सोचते होंगे कि भाई कथा सुनने के लिए कम बैठते हैं। हम उनको साधुवाद देना चाहेंगे विशाल पटेल जी को कि साधुवाद है आपकी। कथा आप सुन रहे हो, चलते फिर से सुन रहे हो। जरूरी है कि ये पूरे भक्त आपके क्षेत्र के आपके यहाँ कथा श्रवण करने आए हैं, तो किसी को कष्ट ना हो, इसलिए चलते फिरते आप इनको देखते रहें, बहुत जरूरी है। एक क्षेत्र के विधायक के नाते आपका यह क्रम श्रेष्ठ है। आते जाते पूछना चाहिए, कोई तकलीफ, कोई कष्ट। देखो कि कहां व्यक्ति बैठ रहा है, कहां जा रहा है, कहां आ रहा है। यह आपकी क्रमता होना चाहिए, श्रेष्ठता है। बहुत बहुत साधुवाद है आपको इसके लिए, बहुत साधुवाद। शिव तत्व की ओर दधीचि ऋषि चले। दधीचि बाबा ने तप साधना का बल बढ़ाया, भगवान शिव की अविरल भक्ति को बढ़ाया और शिव भक्ति की ओर अग्रता करी है। दधीचि ऋषि ने भगवान की अविरल भक्ति को साधा है। दधीचि ऋषि भगवान की अविरल भक्ति को साध रहे हैं, भजन में तल्लीन हैं, कीर्तन में तल्लीन हैं। और जब कीर्तन के बल को बढ़ा दिया गया, सुख पा लिया गया, तब एक आनंद की अनुभूति हुई। क्या अनुभूति हुई?
एक बार दधीची ऋषि ने बेलपत्री के पौधे में, बेलपत्री के वृक्ष में शिव पार्वती का दर्शन किया। वो शिव पार्वती जिनका मंगल विवाह हिमालय राज ने किया।